ये गाइज आपका बंस अगेंड वेलकम है टेक आफिस पे और इस वार मैं फिर से लेकर आया हूं लेटिस्ट यू का अपडेट जिसे मैंने फ्लेश किया है अपने रेडमी के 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 20 प्रो के अंदर साथा रेडमी के नोट 4 के अंदर कि इसके लिए पोर्ट रोम अवेलबल ह हो जाए कि आपके पास कोई अधर डिवाइस है जिसको यू का अपडेट मिलता है तो इसमें क्या कुछ चेंज होने वाला है यानि इस वीडियो में आपको ये पता चल दाएगा कि इस लेटेस्ट वरजन जो कि 20.3.26 है इसमें क्या कुछ नया देखनी को मिलने वाला है करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए तो शुरू करते हैं तो हम आ गए इसके बाउट के पेज पेज जहां पर आपको लिखाओ मिलता है और ये इन्डोय टेन बेश्ट लेशल्या को इन्डोय टेन मिलता है यहां पर सिक्योर्टी पैच 2020 321 का जो कि बिलकुली लेटेस्ट है वहाई पर कर हम यहाँ पर पोर्ट्रों की बात करें तो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है Security Patch जो कि 2021-1 का है यानि 2-3-month ओल आप कहा सकते हो वहाई पर अगर हम नहीं Note 5 Pro की बात करें कि इसमें क्या हमें देखने को मिल जाता है तो इसमें आपको जब बिल्कुल लेटिस्ट एक स्टेप आके देखने को मिलता है जो कि 2024-5 का है यानि अब यह जो अपरेल आया नहीं और यहाँ पे Security Patch प्रवाइट कर दिया गया है Redmi के Note 5 Pro के लिए तो Security Patch के मामले में यह वीनर बन जाता है तो Security Patch सभी डवैसों को अलग देखने को मिलने वाला है अब बार यह आती है कि Change Log हमारा क्या है तो Change Log के लिए हमें आना होगा अपडेटर की और Triple Line पे टैप करना है और What's New पे टैप करना है जहाँ पर आपको कुछ चीज़े लिखवी मिलते है जैसे कि Optimize किया गए हमारा Security Patch जो कि March और April का है और Improve किया गया है Security तो यह तो Port Rom है जिसको इसे इसे Old Dollar मिला है और यह Latest है Official है इसलिए इसको April का देखने को मिल जाए और K20 Pro अभी तक March में ही लन कर रहा है वह पर Third Party जो Camera में यूज करते हैं उसमें प्रॉलम आ रहा था जब यह फिक्चर हम गिलिक करते हैं तो उसका प्रिव्यू सो नहीं होता तो यह है जो फिक्स कर दिया गया है उसका वाल्यूम स्लाइडर है यह प्रॉलम था हमारे MI10 के अंदर वह फिक्स हो गया है अब यहाँ पर रिस्टिक कर सकते हैं तो डार्क मोड को और इंडिविजूल एप का नया फीचर्स आइड किया गया है तो यह सिर्फ उसे फीचर्स इंड़ाइड 10 वाले MIUI उजर्स को मिला है जो कि मैंने इसके पहले वाली वीडियो में बताया था तो उसके लिए बाद सिंपली आप आप आणा है सेटिंग की ओर, इस्प्ले की ओर जाना है, डार्क मोड पर जाना है यहाँ पर आपका दिखाई देता था जो कि गलोबल डार्क मोड है जो कि फोर्स फुली थर्ट पार्टी आप को डार्क में चेंज करता था बट अब यह चेंज हो गए है हमारा इंडिविजुल आप में क्योंकि वो भी उतना जादा परफेक्टली वर्क नहीं कर रहा था इसलिए यहाँ पर हटा के इंडिविजुल आप किया गया है उसके बाद आप जैसे इसे इसे इनेवल कर दोगे जितने भी आप्स आप अपने फोन के अंदर यूज कर लेओ उन सा भी थर्ट पाटी आप्स का लिस्ट बन जाएगा जिसे आप फोर्स फुली है जो डार्ट में जो चेंज कर सकते हो जैसे कि हमारा अंटूटू है तो अंटूटू अगर पहले डार्ट में नहीं आ रहा था तो इस इन्विजूवल एप के बज़से ये डार्ट में चेंज हो जाएगा जो कि कुछ इस तरीके से सो करेगा और ये जो स्कोर है 4,3,1,9,4,0 का पिछले वाल में भी सेम स्कोर देखने को मिला था वह है लाइट मूट का अब अगर आप सोच रहे हो कि क्या ये स्पोर्ट रोम के अंदर ये फीचर्स देखने को मिलता है तो जी नहीं ये सिर्फ उसे इंड़ाइट 10 उज़स के लिए मिला है आएक ये रोबरते हैं वह ये लाइट मूट जो कि विजुल कर दिया गया है अस्पेसल फीचर्स के अंदर तो ये भी पहले था बट इसके आइकन नहीं थे तब आइकन एड़ कर दिया गया है अब देखो ये यहां पर आई का एक आइकन आ गया है लाइट मूट के साथ जो कि पहले हमें देखने को ये नहीं मिलता था यानि अगर आप स्मार्ट होम यूज कर रहे हो अप्लिकेशन तो वह चीज़े एड़ की जाएगी बाट यह हमारा ओफिचल नहीं है यू का है इसलिए अप्लिकेशन हमारे अंदर इंस्टॉल्ड नहीं है यानि फोन के अंदर ना कि हमारे बोटी के अंदर ठीक है यहां प है लेकिन कुछ कुछ चीज़े अभी भी अवेलबल है जैसे कि हमारा कलेंडर कलेंडर का वर्जन अपडेट किया गया और यहां पर अनिमेशन में हलका सा चींज आपको देखने को मिलगा सलाइटली देख सकते हो जब भी मैं इससलाइट करना कुछ उपर और कुछ नीचे तक वह फ्लोर होता हो और नजर आता है वोटर की तरह तो यह नए अनिमेशन ने जो एड किया गया है जो कि हमें पहले देखनी को नहीं मिलता था तो यह भी आप को सिर्फ और सिर्फ डेखनी को मिल दाएगा कहां पे तो इंडरा टेन वाले रोंस के अंदर यानि इस पोर् अब डीपली बात करते कि क्या कुछ इसके लावत चेंज देखनी को मिलता है तो पहली चीज आपको मिल दा थी कैमरे के अंदर जो की काफी अच्छी चीज है लेकिन यहां पे मिस कर दी गई है हमारे EU के अपडेट के अंदर क्योंकि मैंने इस वीडियो के अंदर बताया थ टॉप अपकामिंग फिचर्स देख लेना ताकि आपको अंदाजा हो जाए बट यहां पी फिचर्स मिसिंग है वो है हमारे वीडियो के अंदर सब्टाइटिल का तो देखते हैं कि नेश्ट अपडेट में देखनी को मिलता है या नहीं लेकिन जैसा कि न्यू जा रही है कि यह हमारा लास्ट बीटा अपडेट होने वाला है क्योंकि 11 बंद करने वाला है और M.I.O.A. 12 का काम सुरू होने वाला है अब अगर आप सेल्फी के उपर आते हो यह आप एक नया ओप्सन देखनी को मिलता है वो है यहां पर मैजिक मिरर का जो कि कुछ इस तरीके से काम करत है तो आप देख साथ दिखा रहा है तो बस यही चेंज आपको कैमरे के अंतर देखनी को मिलता है इसके अलाबा कोई भी चेंज आपको यहां पर नजर नहीं आता है एक most important features जो के हमारा सब्टाइटिल का था वो फिलहाल के लिए यहां पर रिमूव कर दिया गया है तो वे यू के पाई वाले कैमरे की बात करें और इसके सेलफी पर आते हैं तो यहां पर कुछ भी नया देखनी को नहीं मिलता है तो यह जो फीचर से सिरुफर सिव Android 10 वाले users को देखनी को मिलने वाला है वही पर हमाना next features है वह है गैलरी के अंदर तो यह वीडियो कंप्रेंस के ब करते हो जहां पर वाटरमोग एड़ हो जाता है कैमरे का और एडिट पर टैप करते हो यहां पर एक ऑप्सन देखनी को मिलेगा जिसका यूज करते हुए आप यहां पर इसे रिमूब कर सकते हो तो काफी अच्छा इंपोर्टेंट फीचर से जो कि सिरुफर सिफ एंडॉइ यहां पर पाई और पोर्ट इनके अंदर कुछ भी ऐसा देखनी को नहीं मिलता है क्योंकि यहां पर मैंने भी वाटरमोग का यूज किया है आप देख सकते हो लेकिन जब भी मैं एडिट पर टाइप करता हूं कोई भी रिमूब का ओप्सन देखनी को नहीं मिलता है तो यह यहां पर बहुत सारे चीज़े एड किकिते जैसे कि अर्ट कुइक का ओप्सन हो गया यहां पर फैमली गार्ड हो गया और बहुत सारे चीज़े थी लेकिन यहां पर सारे फीचर से जो मिसिंग है कि वाल अगरा भी यहां पर देखनी को था तो यह सारे फीचर मैंने आपको पर यह सारे फिचर्स हमें मिलते हैं या फीर नहीं All the Chaum हम यहां पर official EU की बात करें तो इसके भी my account के अंदर customization पे boot innovation और boot audio देखी को मिलता है यानि android 10 पे भी है port rom पे भी है और pyrom पे भी है तो सब पर यह features मिल जाता है अब बारिया देख किन-किन android 10 mi note 10 यानि cc9 pro जो के android 10 के उपर है mi 9 light या cc9 यह भी android 10 है redmi का note 7 pro जो के android 10 के उपर है अभी फिलाल यह phone मेरा बाहर गया वाए और lockdown के वज़ाए से वापस नहीं आया है तो जैसी आता है मैं redmi note 7 pro की वीडियो continue कर दूंगा यहां पर redmi का k20 pro और साथ यूज कर रहे हैं यहां पर redmi के note 4 device के अंदर mi का mix 3 है उसके बाद जो के android 10 है mi mix 2 android 9 mi max 3 android 10 mi cc9e जो की android 9 है mi 9 android 10 mi 9 pro 5g android 10 mi 8 android 10 mi 8ac android 10 mi 8 pro android 10 mi 8 light जो के android 10 है mi 8 explorer android 10 mi 6 android 9 mi 6 x 9 उसके बाद hm note 8 यानि हमारा redmi का note 8 जो के android 9 है hm note 7 यानि redmi note 7 वो android 10 है यहां पर redmi का note 5 pro यानि hm 5 pro जो की फिलाल मैं अभी यूज कर रहा हूं उसकार hm k30 यानि हमारा poco x2 जो के android 10 के उपर है hm k30 5G जो की चाइना में है इंडिया में आया नहीं है हमारा hm k20 या mi 90 जो के k20 है pro नहीं k20 जो के android 10 के उपर है तो यह टोटल ऐसे डिवाइसे हैं जिनको EU का अपडेट मिलता है तीन में से को भी एक लिष्ट आपके पास है डिवाइस तो आप डाइक लिए डार्लोड करके यूज कर पाऊगे और जो फीचर्स मैंने आपको बताएं वह सारे फीचर्स भी आप यहां पर यूज कर पाऊगे आज के लिए इतना ही आई होक्स हो कि मैंने आपको कंप्लेट डिटेल दे दिया है फिर भी आपके पास कोई कोस्चन्स या डाउट रह गया है तब कमेंट बॉक्स का यूज कर सकते हो या फिर टेलिग्राम के कम्मुनुटी वेकर आप है जो यूज कर सकते हो अपने बेट आप